अभी सुधांशु जी ने कहा ना कि 11 साल तक कोई उसमें पक्ष नहीं था, मुस्लिम पक्ष, बाद में कम्युनिस्टों ने और लोगों ने समझा के उनको पक्ष बनाया। मैं तो कहता हूँ सुधांशु जी, जिन लोगों ने उनको समझाया था उनको आप चार बार जाके चरण नमस्कार कीजिए, उनको चरण छुइए कि उनकी वजह से, उनके समझाने की वजह से आप लोग दो से जो है तीन सौ के पार हो गए हैं।
जी।
ये बहुत बड़ा उनका एहसान है। दूसरी बात, जो जो कोर्ट में अस्तित्व का भी जो सवाल उठा था, जिन्होंने उठाया था, जिस वकील साहब ने, वो भी आपके हिंदू धर्म से थे।
तो आप कहना क्या चाह रहे हैं?
आज जो यहाँ से वो समाजवादी पार्टी के जो हैं, क्या नाम है उनका, जो सनातन पे आवाज़, ये उसके विरोध में बोलते हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य और स्टालिन के बेटे, ये कोई हमारे समाज के लोग नहीं हैं।
स्वामी प्रसाद मौर्य। एक बात एक बात दिल से कहिए, ये स्वामी प्रसाद स्वामी प्रसाद मौर्य, आप, आपने अभी धन्यवाद करा, आपने बोला कि उन लोगों का धन्यवाद करना चाहिए जिन्होंने इसकी पैरोकारी करी, आ, उनको उनके पैर छूने चाहिए, आपने ये बात बोली।
नहीं नहीं, मैंने इनको, इनसे कहा।
ये स्वामी प्रसाद मौर्य किसके बिहाफ पे काम कर रहे हैं? अच्छा, उसके बाद स्टालिन किसके बिहाफ पे काम कर रहे हैं? और ये जितेंद्र आव्हाड किसके बिहाफ पे काम कर रहे हैं? तो ये सब इंडिया अलायंस के पार्टनर।
हाँ, मैं बताता हूँ। देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य जी की बेटी जो है भारतीय जनता पार्टी के सांसद,
हाँ मतलब बेटी बात नहीं मानती उनकी।
बेटी सांसद है। अब वो किनके बिहाफ पे काम कर रहे हैं आप बता सकते हैं, अब कौन कर रहा है मैं नहीं जानता हूं। देखिए एक बात सम...
तो मतलब आप कह रहे हैं इंडिया अलायंस में भी मिलावट है,
अब ये कहां से इशारे हैं, ये कहां से इशारे हैं मैं नहीं जानता।
मतलब कमाल आप कह रहे हैं,
मैं तो इंडिया अलायंस की तरफ से नहीं बोल रहा हूं, मैं ना विपक्ष की तरफ से बोल रहा हूं ना इंडिया अलायंस की, मैं तो समाज की तरफ से एक बात बोल रहा हूं।
मतलब आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि
कंफ्यूज आ गए
लेकिन एक सवाल सिर्फ मैं अपने समाज की तरफ से बोल रहा हूं।
कौन से समाज की तरफ से?
6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को जब मस्जिद गिरी, उससे पहले सुप्रीम कोर्ट में कल्याण सिंह जी ने हलफनामा दायर करके कहा था, ये विश्वास दिलाया था सुप्रीम कोर्ट को कि मैं मस्जिद की रक्षा करूंगा। जब मस्जिद गिर गई और इनकी सरकार बर्खास्त हो गई, कल्याण सिंह जी को सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया, तो वह गीता के हाथ, गीता के ऊपर हाथ रख के सौगंध खा के ये कहा कि मस्जिद गिराने में मेरा कोई सहयोग नहीं है, मैंने पूरी कोशिश की उसकी रक्षा करने की। जैसे ही चुनाव घोषित हुए, फिर मंचों पर जाके कल्याण सिंह जी ने कहा हमने मस्जिद गिराई है और हम यहाँ मंदिर बनाएंगे। जब मस्जिद, जिस दिन मस्जिद गिराई जा रही थी, वहाँ चबूतरे पे खड़े हुए, आपने वीडियो जरूर देखे होंगे, आप पत्रकारिता में थे, मुरली मनोहर जोशी जी, आडवाणी जी, उमा भारती
नहीं, ये तो बहुत छोटे रहे होंगे ना।
पर मैंने वीडियो देखे हैं,
जी, रितंबरा जी, विनय कटियार, ऐसे हाथ उठा के नारे लगा रहे थे, एक धक्का और दो, बाबरी को तोड़ दो। जब उनके खिलाफ मुकदमा हुआ, जब उनके खिलाफ मुकदमा हुआ, उन्होंने भी कोर्ट में शपथ खा के ये कहा, शपथ पूर्वक कोर्ट में कहा, हमने भरपूर कोशिश की बचाने की, लेकिन हम बचा नहीं पाए।
तो वो वीडियो प्रस्तुत कर देना चाहिए था कोर्ट में।
फिर उन्नीस सौ छियानवे में जब चुनाव हुए, अटल बिहारी वाजपेयी जी,
कल्याण सिंह ने यह कहा था कि मैं गोली नहीं चलाऊंगा।
नहीं नहीं, मैं जवाब दूँगा।
मैं बहुत संक्षेप में कह रहा हूं, आप सबका
अभी इनका सब जवाब देता हूँ, बिल्कुल।
जी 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 जी
जवाब दे देना। उन्नीस सौ छियानवे में जब चुनाव हुए लोकसभा के, अटल बिहारी वाजपेयी जी को गठबंधन की जरूरत पड़ी। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने बाकायदा घोषणा पत्र में कहा कि हम ये मंदिर का मसला अब नहीं उठाएंगे। फिर उनकी सरकार गिर गई तेरह दिन में, फिर अट्ठानवे में दोबारा बनी तेरह महीने के लिए, फिर उन्होंने गठबंधन किया। बाकायदा लिखित में मिनि, मिनिमम प्रोग्राम जो जा, जारू की, को किया, जारी किया, उसमें बाकायदा लिखा हम मंदिर का मसला बिल्कुल नहीं उठाएंगे और हम काशी मथुरा,
जा, जारी किया एनडीए का, इस टर्म में, इस टर्म में, इस टर्म में,
कहीं नहीं लिखा।
काशी मथुरा का भी नहीं उठाएंगे।
इस टर्म में। और मैं बताता हूं, मैं एक, एक जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी
अब एक आखिरी दो वाक्य ले रहे हैं केवल। तेरह महीने बाद वो सरकार भी गिर गई, फिर बनाई सरकार, फिर इसी पे कायम रहे।
जी
और जब 2004 में चुनाव हुआ, सारे वादे भूल के कहा हम काशी मथुरा भी उठाएंगे, हम राम मंदिर भी उठाएंगे। तो कृपया आप अपनी बात तो कहिए, लेकिन नैतिकता और कोर्ट की दुहाई मत दीजिए।
जी ठीक है, ठीक है, ओके।
आप हमेशा नैतिकता के और कोर्ट के खिलाफ चले हैं और भारत के संविधान के खिलाफ चले हैं।
सुधांशु जवाब, सुधांशु जवाब।
जी, इनके लिए आस्था ऊपर है, संविधान नीचे।
और, और एक प्रमोद महाजन की रिकॉर्डेड प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मैं पत्रकार था, मैंने सवाल पूछा, 2003 की ये बात है, मैंने पूछा कि आपने राम मंदिर का मुद्दा छोड़ दिया, उन्होंने बोला इस टर्म के लिए छोड़ा है क्योंकि हमारे पास मैंडेट नहीं है, अगर हमें मैंडेट मिलेगा तो हम मंदिर वहीं बनाएंगे।
अवसरवाद हुआ नहीं, यही तो मैं कह रहा हूं, ये
ओके ओके
सुनिए,
अवसरवादी हैं।
ओके ओके, सुधांशु जवाब, सुधांशु जवाब, सुधांशु जवाब।
मैं एक बात बताता हूं, इनकी बात बिल्कुल क्लियर कर दूं।
ये
हमने बीजेपी का भी एजेंडा जारी किया और एनडीए का, हमने कहीं नहीं लिखा कि हम ये नहीं करेंगे। बीजेपी के एजेंडा में सदा सर्वदा राम मंदिर, आज चुनौती कहता हूं, अट्ठानबे का बीजेपी घोषणा पत्र दिखाइए अगर हमने ऐसा किया है। हां, एनडीए के में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में नहीं था। तो मैं एक और बात कहूं, आप ये साथ में दल थे, ये कहे हमारे साथ आ गए, हमने तो मंदिर का मुद्दा नहीं छोड़ा था, हमारे घोषणा पत्र में तो था। तो सवाल तो उनसे पूछना चाहिए कि जो हमारे साथ आए थे दल, आपके साथ नहीं, वैसे आप तो तब आए थे, आप तो हमारे हमारे रहमो करम पर ही आप पहली बार सत्ता में आए थे।
कब आपके साथ आए हम? हम आपके साथ कब आए? हम कभी नहीं आए आपके साथ। No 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 कभी हम आपके साथ नहीं आए।
मुलायम सिंह जी 180 सीटें थी, छप्पन सीटें भाजपा के साथ समर्थन से आए थे। अब मैं एक
कल्याण सिंह, कल्याण सिंह की बात, एक सेकेंड, हाँ बोलिए, एक बाकी बोलिए।
हमारे नेता 89 में, एक ही एक ही वाक्य बोल रहा हूं केवल, 89 में हमारे नेता श्री वीपी सिंह जी थे, जहां जहां इनके झंडा स्टेज पर होते थे वो स्टेज पर नहीं चढ़ते थे।
ठीक है, लेकिन सरकार इनके
हमारी नीति हमेशा साफ रही।
अच्छा, मगर सपोर्ट लेके सरकार
समर्थन से बढ़ाई,
जहां बीजेपी के झंडा होते थे, हाँ, स्टेज पर नहीं चढ़ते थे।
चलाते थे, बहुत साफ नीति थी।
लेकिन वीपी सिंह ने सरकार बीजेपी के समर्थन से बनाई।
वैसे एक बात बताऊं कि ये बिल्कुल सत्य बात है कि वो जो ढांचा वहां गिरा वो 500 साल से हिंदू समाज के मन में जो आक्रोश था, उस आक्रोश का जो मजाक उड़ाया गया, उस कारण से उत्पन्न हुई तात्कालिक परिस्थितियों के गुस्से में हुआ।
ओके
और इसका मैं प्रमाण देता हूं। कल्याण सिंह जी ने यह कहा कि जब वहां पर दोपहर में, अब एक और बात समझिए, साढ़े ग्यारह बजे एक गुंबद में पार्शियल डैमेज की खबर आई थी। उस समय ये शंकरराव चौहान जी गृह मंत्री थे, उन्होंने कल्याण सिंह जी को फोर्स किया।
जी जी, जी,
कल्याण सिंह जी ने जानकारी ली, वहां लाखों की संख्या में लोग थे। तो कल्याण सिंह जी ने यह कहा कि चौहान साहब का फोन आया, और ये उन्होंने खूब बोला है, ये पब्लिकली बोला, मैंने चौहान साहब से कह दिया, चौहान साहब मैं गोली नहीं चलवाऊंगा, गोली नहीं चलवाऊंगा, गोली नहीं चलवाऊंगा, चाहे एक क्या सैकड़ों सरकारें कुर्बान हो जाएं।
इंटरव्यू में भी बोले
मगर मैं पूछना चाहता हूं, जब चौहान साहब साढ़े ग्यारह बजे ये जवाब सुन लिए थे कल्याण सिंह जी का, तो काहे तुरंत बर्खास्त करके गोली न चलवा दिए? उनको भी पता था कि जमीनी हकीकत क्या है। इसीलिए मैं पुनः बोल रहा हूं, कोई रिकॉर्ड से चेक कर ले जाके, शाम पांच बजे कल्याण सिंह जी ने इस्तीफा दिया है और नौ बजे इन्होंने इस्तीफा स्वीकार नहीं किया, नौ बजे डिसमिस करने का ऑर्डर किया। क्यों नौ बजे तक बैठे रहे? क्योंकि हकीकत आपको ही पता थी, आप कुछ नहीं कर सकते थे। लाखों की भीड़ के ऊपर आप कौन सी गोली चलवा सकते थे?
आप तो देवानंद को फॉलो करते हैं, देवानंद की याद आ गई।
Sir thank you. ये बताइए, जब हमारे वैज्ञानिक अंतरिक्ष या प्रयोग करने से पहले क्यों मंदिरों में जाके मत्था टेकते हैं, ये बता दीजिए।
बहुत बढ़िया सवाल, बहुत बढ़िया सवाल।
ये अब आप अब देखिए देखिए देखिए, चाहे मून मिशन जाए, चाहे सन मिशन जाए, चाहे बड़ा साइंटिस्ट हो, वो बड़ा डॉक्टर हो, वो विघ्नहर्ता गणपति महाराज के पास जाता है, वो संकट मोचक हनुमंतलाल जी महाराज के पास जाता है।
वाह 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 अमीश अमीश वाह वाह अमीश वाह वाह।
बताइए क्यों कहा जाता है वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि संप्रभ निर्विघ्न कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा, क्यों कहा जाता है?
अरे ये तो किसी भी संप्रदाय के
ये ये
एक सेकंड, एक
आदमी हो, अपना
सवाल
सेकंड
कोई बड़ा काम करने से पहले अपने
नहीं, संप्रदाय का मैं जवाब देता
ये सवाल जो आपने पूछा है,
अपने आराध्य की पूजा करता है,
जी,
ये
संप्रदाय बाद में
कोई
उन वैज्ञानिकों,
संभाव है।
नमाज पढ़ता है, कोई दुआएं मांगता है, ये तो होना चाहिए।
उन डॉक्टरों की आस्था पर प्रश्न उठाता है। उन वैज्ञानिक और डॉक्टरों की आस्था है। जो हिंदू हैं वो मंदिर में जाते होंगे, जो मुस्लिम है वो मस्जिद में जाते होंगे, जो सिख है वो गुरुद्वारे में जाते होंगे।
तो जाते हैं ना,
नहीं, सबकी आस्था होती है, एक वैज्ञानिक की भी
वहां से ताकत मांगते हैं कि नहीं जो करने जा
यानी
आस्था होती है।
रहा हूँ
उन्हें पता है कोई आदि शक्ति ऊपर से है जो कि उनका काम पूर्ण करने में उनकी साइंस के बाद भी मदद कर सकती है।
है जो हमसे भी ऊपर है। हाँ हाँ, इसलिए प्रार्थना करने जाते हैं।
ये तो उन्हें भी लगता होगा ना। तो मैं इसीलिए कह रहा हूं, okay Sudhanshu, Sudhanshu final word, final word Sudhanshu, final word, final word,
अरे तो उस, उस आदि शक्ति को आप मानते हैं? अ, अमित जी, उस आदि शक्ति को आप
देखिए,
last मैं मैं
मानते हैं?
हमने सबने वो सुना है ना भजन, भय प्रकट कृपाला दीन दयाला, उसकी कौशल्या हितकारी, उसमें आगे एक लाइन है, ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेद कहें।
कौशल्या हितकारी काया निर्मित माया वेद कहे।
यानी वेद कहते हैं कि भगवान के रोम रोम से अगणित ब्रह्मांड बनते हैं, अगणित माया बनती है। सो मम उर्वासी यह उपहासी सुनत धीर धीर मत थिर न रहे। वो मेरे गर्भ में समाये हैं। ये बात जिनको मजाक लगती है, बड़े बड़े लोगों की बुद्धि विकल हो जाती है। यानी मल्टीवर्स की बात कही गई है, और एक नहीं कई जगहों पे कही गई है। जब हनुमान जी से परिचय पूछा जाता है तो उन्होंने कहा मैं उसका दूत हूं, जासु अंश उपजय गुण खानी अगणित उमा रमा ब्रह्मानी। अब मैं कहता हूं दुनिया के सबसे बड़े एस्ट्रोफिजिक्स और कॉस्मोलॉजिस्ट में से एक कार्ल सैगन, नेट पे जाकर चेक करिए, C A R L S A G E N, और उसने क्या कहा है कि केवल मल्टीवर्स का यह कॉन्सेप्ट एंशियंट हिंदूज ने दिया था, जो कि मॉडर्न साइंटिफिक कैलकुलेशन से मैच खाता है, बाकी जगह पे ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। तो जो इन्होंने बात कही, हमारा धर्म विज्ञान की कसौटी के ऊपर सबसे आगे निकल के आता है, यह बात दुनिया के सबसे बड़े कॉस्मोलॉजिस्ट ने कही है।
जी, डांसिंग शिवा की मूर्ति, डांसिंग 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 नटराज की मूर्ति कहां लगी हुई है सुधांशु?
देखिए साहब, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की सबसे बड़ी साइंटिफिक खोज क्या है?
ये एक फैक्ट है, सुनना चाहिए।
गॉड पार्टिकल, जो कि यूरोप की सन लेबोरेटरी में खोजी गई है।
यस
उसकी लॉबी में जाइए तो वहां के ऊपर एक डांसिंग शिवा नटराज की मूर्ति, जो तंजावुर तमिलनाडु वाली नटराज की मूर्ति है, वह लगी है। और उसके नीचे ऑस्ट्रियन साइंटिस्ट फ्रिट्ज़ कैपरा का कोट लिखा है कि वहां क्यों लगी है, क्योंकि उन्होंने कहा कि now the science comes to the conclusion that the perpetual creation and destruction of universe is like the cosmic dance of Shiva. दुनिया किसी धर्म में नहीं था कि अनंत ब्रह्मांड बनते रहते हैं, नष्ट होते रहते हैं, जो हमारे यहां कहा गया प्रलय आती रहती है, पुनः नया सृजन होता रहता है। यह बात और न फ्रिट्ज़ कैपरा हिंदू है, न सन लेबोरेटरी हिंदू है, वो भी उसको मान रहे हैं, और उससे बड़ी बात है कोई उनसे कह भी नहीं रहा हिंदू बन जाओ।
जी जी जी, चलिए फिर ये अंतर है।
यह अंतर है हमारी सोच और उनकी सोच।
मेरे को समय यही समाप्त करना पड़ेगा। आप लोग इस चर्चा में आए, आपका बहुत बहुत अभिनंदन, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। जोरदार तालियां इस ऑडियंस के लिए, जोरदार तालियां हमारे मेहमानों के लिए। फिलहाल आज के एडिशन में इतना ही। नमस्कार, राम राम, जय हिंद।